दॉक्टर भीमराव अम्बेटगर विधी विश्विध्याले के पूर्व कुलपती दॉक्टर देव स्वरूप को डिगरी मामले में आखिरकार क्लीन चिट मिल गई हाला कि इस मामले पर उनको वी सी पत से स्तीफा दिना पड़ा था क्या है पूरा मामला देखे ये खास रबाट डॉक्टर भीमराव अम्बेटगर विधी विश्विध्याले के पूर्व कुलपती डॉक्टर देव स्वरूप को लेकर सवाल उठे थे इनकी डिग्री गलत होने की एक शिकायत पर राजभवन ने जांच के लिए कोटा उपन यूनिवर्सिटी के कुलपती की अध्यक्षता में उचिस्तर ये कमिटी गठित की थी डॉक्टर बियार अम्बेटगर विश्विध्याले के पूर्व कुलपती है डॉक्टर देव स्वरूप डिग्री के मामले में लगे थे डॉक्टर देव स्वरूप पर आरोप अब राजभवन ने बताया कोई जाच नहीं है पेंडिंग गमेटी ने राजभवन को रिपॉर्ट सौपी डॉक्टर देव स्वरूप को ललबी की डिग्री के मामले में क्लीन चिट मिली राजभवन ने कोटा के ओपन यूनिवर्सिटी के कुलपती के अद्रिक्ष्टा में गठित की थी जाच कमेटी और इसके बाद डॉक्टर देव सरूप ने लौ यूनिवर्सिटी के कुलपती के पद से इस्तीफा दिया था कारेकाल पूरा होने से करीब दो महिने पहले इस्तीफा दिया था शिकायत थी कि कुलपती पद के रूप में उन्होंने अपनी एललबी की डिग्री चुपाई थी इसके बाद डॉक्टर देव सरूप ने लौ यूनिवर्सिटी के कुलपती के पद से इस्तीफा दे दिया था कमिटी ने उनकी डिग्री की जांच की तो कोई कमी नहीं मिली वहीं अब राजभवन ने एक पत्र में बताया कि डॉग यूनिवर्सिटी में देव सरूप के कुलपती कारेकाल के अवधी में उनके विरुद कोई चांच पेंडिंग नहीं है 2013 में देव सरूप के खिलाफ आरियू में भरती को लेकर आरूप लगे थे इसके बाद 2014 में दॉक्टर देव सरूप को आरियू के वीसी पत से इस्तीफा देना पड़ा था दॉक्टर देव सरूप की ललबी डिग्री को लेकर विवाद उठा था डॉक्टर भीमराव अम्बेडगर विधी विश्विध्याले के कुलपती पत से इस्तीफा देना पड़ा था डॉक्टर देव सरूप को डिगरी के मामले में अब क्लीन चिट मिल गई है गौर तलब है कि डॉक्टर देव सरूप ने डॉय युनिवर्सिटी के कुलपती के रूप में अपना कारिकाल पूर्ण होने से करीब दो महिने पहले ही पत से इस्तीफा दे दिया था बीरो रिपर्ट फोर्स्ट इन्या निउस